ये मानसून सत्र है। मानसून सत्र में मैं सबसे पहले सभी मान्ये जन्परतिनिधियों का मने विधायक, मने विधान परिशा सबस्य और विधान मंडल के कारवाई को सकुसल संपन करने में योगदान देने वाले सभी दलों से जुड़ेवे अन्य जोन के सयोगी है बिधान सभा और बिधान परिशत के सचवाले से जुड़ेवे जो अदिकारी गण है इन सब का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश ने फरवरी में ही अपना भजट पास कर लिया था मांसून सत्र में प्रदेश की आउसिक्ता को ध्यान में रखते वे पहला अनुपूरक मांग भी सदन में प्रस्तुत होगा श्वाभाई गुरुप से उत्तर प्रदेश आज देश की सबसे बड़ी उभरतीवी अर्थ विवस्ता की और अग्रसर हुआ है और यही करण है कि उत्तर प्रदेश ने पिछले साथ वर्स में प्रदान मंत्री मोदी जी के मार्ग दर्सन में उनके सुसी नेत्रत्तों में जिन उचाईयों को प्राप्त किया है वे अभूत पूर्व हैं और विस्मर्णिये हैं अनुकर्णिये हैं सदन की कारवाई सुचार रूप से चले और उत्तर प्रदेश के इस विकास में सभी माननिये सदस्यों का वे सत्ता पक्सों या विपक्सों सभी का योगदान मिल सके इस के लिए मैं सभी माननिये जन प्रत्रिदियों का आवहान करूँगा और खास तोर पर विपक्सी सदस्यों से मैं कहूँगा कि वे जिन भी उन रसनात्वंग मुद्दों को ले करके सदन का ध्याना गर्षित करना चाहेंगे प्रदेश के विकास से जुड़ी भी प्रदेश की जनता जनार्दन से जुड़ी भी हर समस्या का समाधान करने के लिए सरकार पूरी प्रतिवद्द है सदन का मंच उस चर्चा का परिचर्चा का विसे बने इसके लिए हम लोग पूरी तयारी के साथ मेरे सयोगीकण उसका जवाब देंगे सरकार इसका जवाब देने के लिए पूरी तत्परता के साथ वहाँ पर उपस्तित रहेगी सदन की कारवाई सुचार रुप से चल सके, विधाई कारे सकुसल संपन्न हो सके इसके लिए मानने सदन से जो भी मानने सदस्य गण है उन सब से मैं अपील करूँगा कि वे सभी अपना सकारात्मक योगदान मानसून सत्र के सुचारू संपन करने में अपना योगदान देंगे इसके लिए आज से प्रारंब हो रहे मानसून सत्र में मेरी सभी मानने सदस्यों से पील होगी मैं एक बार फिर से मानसून सत्र के प्रारंब होने के लिए क्या उसर पर सभी अपने मानने सदस्यों का जो इस सदन के कारिक्रम में भाग लेने के लिए आये हैं वेसे भी यहाँ देवादितेव महादेव का पावन मास सावन मास है और सावन मास में बड़े पैमाने पर हमारे जो सिवभक्त हैं वे सभी सिवभक्त इस पूरे मास में इस कारिक्रम के साथ जुड़ेवे हैं तो सावन मास में एक तरफ सिवभक्तों की कावड यात्रा और दूसरी तरफ जनता जनार्दन की सेवा के ले निरंतर प्रित्न सील हमारे जन प्रतिनिदिगन उन से जुड़ेवे मुत्नों को लेकर के प्रदेश के विकास से जुड़ेवे मुत्नों को लेकर के प्रदेश के जुड़ीवी किसी समस्या को लेकर के सदन के मंच पर जो भी पटल पर जो भी बाते उनके द्वारा रखी जाएंगे उनमुत्वों पर एक सकारात्मक बहस के लिए सरकार पुरी तैयारी के साथ है और मुझे पुरा विश्वास है कि मानसून सत्र को यहां पर प्रदेश के विकास जनकल्यान से चुड़ेवे उनफूरक मांगों को एक सार्थक चर्चा का विश्वास है बना करके हम उसे विवस्तित रूप से आगे बढ़ाने में अपना योगधान देंगे आज के सौसर पर एक बार फिर से मानसून सत्र के प्रारंब में सभी मानने सदस्यों का मैं अपने सयोगियों की ओर से मेरे दोनों सयोगी उपमुक्य मंत्री जो ऐसी केशो परशाद मौर्या जी सी ब्रजेश पाठक जी संसद्य कारे मंत्री और बित्त मंत्री सी सुरेश खना जी अमारे दोनों स्योगी जो संस्दिय कारे राज्य मंत्री के रूप में अपना दाहित्व निर्वहन कर रहे हैं सि मायंकेश्वर सरण सिंगे, सि जस्वंत सेनी जी इन सब की ओर से मैं सभी मानने सदस्यों का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ और मानसुन सत्र को सुचार रूप से चलाने के लिए उन सब के स्योग की अपेक्सा और आकांसा रखता हूँ धन्यवाद जय है